So hello everyone, welcome to the channel. आप सभी का इस चैनल पे स्वागत है। मेरा नाम रविंद्र सिंह है और आशा करता हूं कि भाई आप सबकी प्रिपरेशन एक अच्छे लेवल पर चल रही होगी। तो चलिए गाइस, आज आपके लिए एक थोड़ी छोटी सी मोटिवेशनल वीडियो लेके आया हूं भाई। जब मैं भी जॉब पे नहीं था, बेरोजगार था, तो मैं लोगों की सैलरी स्लिप देखता था और आज मैं खुद अपनी आपके साथ शेयर कर रहा हूं भाई। थोड़ा सा Motivation आएगा। और ये जो सैलरी स्लिप है ये मेरी है, इस मंथ की है, सितंबर मंथ की है। कल मेरी सैलरी आ जाएगी, 25 तारीख को सैलरी आ जाती है तो आपके साथ शेयर करूँगा। डीए रेट भी बढ़ा है, RRB PO जो न्यू ज्वाइनिंग होंगे उनकी कितनी सैलरी होगी इस बार, वो भी मैं सब आपके साथ डिस्कस करूंगा और डिफरेंस भी बताऊंगा कि IBPS and SBI PO की सैलरी में और RRB PO की सैलरी में क्या डिफरेंस है। अच्छी सैलरी है भाई RRB PO में, अगर मैं एक लाइन में बोलूँ तो, ठीक है। इसमें कुछ मैंने जो क्या उसका नाम, जैसे अपना एम्प्लॉय कोड हुआ या अपना पान नंबर हुआ, ये सब मैंने डिस्क्लोज नहीं कर सकता भाई, ये मेरी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है। जैसे आप देख सकते हो एम्प्लॉय का नाम क्या है, रविंदर सिंह, ऑफिसर स्केल 1, ठीक है। ये मैंने सब हटा दिया है। डेट ऑफ बर्थ आ गई और मैंने कब ज्वाइन किया था, 14 फेब 2022 को, ठीक है, वैलेंटाइन डे वाले दिन। और मैं हेड ऑफिस में जॉब करता हूँ भाई, ठीक है। और इसके बाद ये जो जनरेट हुई है सैलरी स्लिप, तो ये 22/9/2023 को, ठीक है। पहले देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, इससे सैलरी बढ़ी है भाई, ठीक है। डीए रेट पहले इकतालीस पॉइंट समथिंग था, अभी डीए कितना हुआ है, चौवालीस पॉइंट चौबीस हुआ। फिर एनपीएस दस परसेंट, एच आर ए पेड दस परसेंट, तो ये रेट्स है, इसके अकॉर्डिंग ही अपने को नीचे जो अलाउंस है वो मिलते हैं, ठीक है। अब आते हैं मुद्दे की बात। देखो भाई, मेरी बेसिक सैलरी कितनी है, अड़तीस हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये। जब आप न्यू RRB PO join करोगे तो आपकी छत्तीस हज़ार बेसिक पे होगा, ठीक है। उसके बाद जो मिलता है आपको, क्या मिलता है, इंक्रीमेंट मिलता है चौदह सौ नब्बे रुपये का, ठीक है। मुझे दो इंक्रीमेंट मिले, क्यों मिले, एक तो एक साल मेरा कंप्लीट हो गया, दूसरा साल मेरा नेक्स्ट ईयर होगा, बट एक मैंने जैब एग्जाम जो है वो क्लियर किया है, ठीक है। एक इंक्रीमेंट मुझे वो मिला है, ठीक है। स्पेशल अलाउंस कितना है, छः हज़ार तीन सौ बानवे रुपये। डीए कितना है, बीस हज़ार रुपये। देखो डीए ये जो चौवालीस परसेंट है ना, बेसिक का चौवालीस परसेंट इतना होता है, ठीक है। एचआरए मुझे कितना मिल रहा है, चार हज़ार छः सौ, ठीक है। सीटी ये अलाउंस चौदह सौ रुपये मुझे मिल रहा है, ठीक है। लर्निंग का मुझे छः सौ रुपये मिल रहा है, न्यूज़पेपर का मुझे दो सौ रुपये मिल रहा है, एंड ट्रांस कन्वे का मुझे नौ सौ रुपये मिल रहा है। देखो एसबीआई में तो तेल के रुपए मिलते हैं चालीस लीटर पचास लीटर, एग्जैक्ट मुझे पता नहीं है, बट हमें नौ सौ रुपये मिलता है, ठीक है। और टोटल अगर मैं ग्रोस की बात करूँ तो seventy three thousand four hundred eighty eight rupees भाई। देखो डेढ़ साल अभी मुझे हुआ है अप्रोक्स ज्वाइन किए और मेरी ग्रोस इतनी है। RRB PO में अच्छी सैलरी है, ठीक है। और इसके बाद अगर डिडक्शन की मैं बात करूँ तो मेरा जो प्रोफेशनल टैक्स है वो कितना कटता है, दो सौ रुपये कटता है, ठीक है। एनपीएस में मेरे पाँच हज़ार छः सौ रुपये जा रहे हैं, ठीक है। एक यूनियन बनी हुई है ऑफिसर की, उसमें सौ रुपये जाता है और तीन हज़ार पाँच सौ रुपये मेरा IT में जाता है, इनकम टैक्स में, ठीक है। टोटल डिडक्शन मेरा नौ हज़ार चार सौ रुपये और इन हैंड जो कल मेरी सात बजे सुबह सैलरी आएगी वो चौंसठ हज़ार आएगी, ठीक है, विच इज़ वेरी अट्रैक्टिव, ठीक है भाई। अगर कोई भी मैं पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ, अगर इतना अगर प्राइवेट सेक्टर में कोई भी बैंक वाला देता है तो भाई पानी निकाल देते हैं। RRB PO में भाई उतना प्रेशर नहीं है as compare to SBI PO and IBPS PO। तो sixty four thousand in hand salary within one and half year भाई बहुत अच्छी सैलरी है मेरे अकॉर्डिंग। I hope आपको Motivation मिला होगा। और जो भी देखो, इस बार जो भी लगे होंगे उनकी सैलरी जो है फिफ्टी नाइन थाउजेंड होगी। जो भी इस बार RRB PO लगे हुए हैं, क्योंकि मैं हेड ऑफिस में हूं तो मुझे पता है कि न्यू ज्वाइनिंग की कितनी सैलरी होगी, तो फिफ्टी नाइन थाउजेंड सैलरी होगी, ठीक है। और अगर मैं डिफरेंस की बात करूं, जैसे RRB PO, फिर आता है IBPS PO, और फिर क्या आता है SBI PO, ठीक है। सबसे ज़्यादा देखो, अगर मेरी अभी चौंसठ हज़ार सैलरी है तो IBPS PO में मेरी सत्तर हज़ार अप्रोक्स होगी और SBI PO में 75 से 76 के होगी। बस इतना डिफरेंस रहता है चार से पाँच हज़ार का, ऐसे नहीं है कि बीस पच्चीस हज़ार का। बस RRB PO में आपको लीज अकोमोडेशन का नहीं मिलता, IBPS and S SBI PO में आपको लीज अकोमोडेशन का पैसा मिलेगा, ठीक है। बाकी कोई डिफरेंस नहीं है भाई, अच्छी सैलरी है। अगर आपने आगे यूपीएससी या एसएससी की करनी है तो IBPS RRB PO best option है आपके लिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, अपने वैल्यूबल सजेशन देना। तो मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत गाइस, बाय बाय।